ड्राइविंग श्कूल शुरू कर रहा था हैं पांच सालों में बिल्डिंग तक नहीं बनने दी इनों ने रिंग रोड अब आपकी अधुरी है उचारा कारा ओबर बिज जो है उप्राइबी अधुरा है यह सारे कारिया जो सोनिया जी ने शुरू करवाए रहे सब फंडे बस्ते में डारे जाएं तो यह सब बाते आपको बहुत विवेकी से समझने पड़ेंगे आपको सोच समझ कर जिम्मेदारी से अपना वोट देना पड़ीगा का यह वोट सिर्फ आपका अधिकार नहीं है लेकिन आपकी शक्ती है यह बहुत बड़ी जिम्में जाजी है सिर आपके शेशे के प्रती नहीं आपके बच्चों के भविश्य के प्रती नहीं लेकिन देश भर के प्रती आज देश में जो सफकार है और लोग तंतर को दबाना चाहती है जब आप जैसे महिनाये जिनकी बहुत अच्छी मजबूत आदत है कि आप आपकी अध्रेकारों को म कर चाहती है मुझे मालू है गाउं में भी सभू कि मेरी बैने जुने को बखर का है तो जाकरना पर अधर्श्र करती है आप अपना आवाज उठाती है ये बहुत बड़ी मजबूती है लोग तंतर की मजबूती इस शक्ति लोग तंत्र ने दी है आपको किसी नेताने आए जो नेता है इस चेस्ट को बूल जाया जिस राजवी की में जनता को नकारा जाता है या जनता के आवाज को दबाने की कोशिश होती है या जो सलस्टाइं जनता की शक्ती और जनता के अद्यकारों को फुरक्षित रखती हैं, उन्हें तोड़ने की कोईशित बादी. अथाज थेश के परती, आस्था और देश के परती निष्था की सरकारे नहीं हैं. वह ऐसी संफारे हैं, को सिर्ख अपने प्रत्ने श्क्ति शारी हैं, और यह जाती हैं कि अपना विकासो bah, आज़े बढ़ने वह शक्सी शारी हैं, वह नहीं जाना है कि उर्ट जाता शेके जटा शक्सी शारी करने हैं और ऐसी से सर्कार आपने प्राफ सालों में नहीं तो जब शिक्ष्या मित्र, जब अधियापप, जब लोजगार, सेवा, जब अनुदेशा, आंगरमोरी की बेहने, आश्या बखुएं, जब यह उतने अधिकारों को मानते, प्रदर्शन करते, तो इनकी पिडाई नहीं होती इनको जेल में नहीं धरा जाता, इनके खिलाफ देश ब्रोक कानून नहीं लादा जाता, अगर एक ऐसी सर्कार होती, जो जंदा क्या पक्ष में काम करती, तो आपकी सुनवाई होती, जिसकी समस्या उचती है, उसकी सुनवाई होती, आपके बीच इनके नेता आते हैं, कैसे जी रहे हैं, लेकिन मैं इनके फ़ास्ते में वारा नसी नहीं, वारा नसी प्रधान मंत्री जी का खेस्र है, ओ मुझे ताजब हुआ, कि प्रधान मंत्री भी खुद वारा नसी की एक बीच गावं के अंगर नहीं घया है, पाक सानों ने उनको इतना समय नहीं मिला कि तो आपके गाउं में जाएं और वारा रसी अपने ही छेत्र में किसी एक परिवार, किसी एक किसान से पूछने, कि भाई कैसे जी रहे हैं, कैसे आपे बढ़ रहे हैं, क्या समस्याई हैं तुम्हारी, और मैं हमेशा कहती हैं, अगर चले जाते हैं, किसी किसान से बात कर लेते तो ये भी पता चल जाता कि आप में आवारा पश्णों के नाम क्या रखे हैं। लेकिन बाज़का के मेट्या अब हवा में उल रहे हैं। उनके पाउं और जमीन पे नहीं है। जनता से नाता कुछ गया है। इनके इश्टिहार की आप देखें। तो जो लब्स इस्तिमाल करते हैं कि हम जनता को हार दे रहे हैं और रिकास करते हैं। इस तरह की लब्स का इस्तिमाल करते हैं। इसका मतलब है कि इनकी मानसिक्ता कुछ और है। ये सोचते हैं कि आपके लिए काम करके कुछ एखसान कर रहे हैं। भूल चुके हैं कि ऐसान आपने किया है नेता बना कर तो आप यह बाते अच्छी तरह से समझ लेजिए राज रीपी आपके लिए है नेता आप बनाते हैं उसका घर्म होता है कि आपके लिए काम करें आपने राइवरेट्वी में कैसा नेता देखा है आपने सुनिया जी को सोनिया जिव बिमार भी थी, हस्पिताल में थी तब के मुझे कहाँ दी ती की प्रियंता देखो वहाँ पे कोई जा रहा रहे राये भरेगी क्या हो रहा है काम रुक तो नहीं राये बिमारी में भी आपके बारे में उनके दिल में यक चिंटा था कि वहां काम नहीं रुपना चाहिए तो एक ऐसी हेटा है जो आपके इखित में हमेशा काम करेंगे आपके लिए समर्थित रही है और जीवन पर समर्थित रही है चुनाव आ रहा है मुझे उनके पक्ष में बोट मांगना भी बुरा लगता है क्योंकि मैं जानती हूं कि आप आप जो होट है वो आप वरसेपी समझतारी से देते हैं विवेक से देते हैं अपने मुझे अपने विकास से देते हैं और आपके घिलों में भी उनके लिए इतना ही प्रेम है चत्रा हूं के दिल में काते हैं तो छेतारी को अपनी जावरता देश को दिखाईए देश को द बॉह्वबगे की पंदे मे खे ताहु को आप इस देश की जंता को दिखाईए कि राय हरी में लूप मंत्र मस्बूत है कि राय परियली में जब आवाज हो जुदी है तो देजगर में वो आवाज पहुचती है कि इस जन्ता को दिकास चाहिए, इस जन्ता को सच्ची स्वच राज़्मी की चाहिए और इस जन्ता को ऐसे राज़्मी की चाहिए जो जंजा को आवे बढ़ाएं, जंजा की महल्वकूनता को समझे और जंजा का आदा करें आप सब को बहुत बहुत जैने वाज काफी खूपे फिर भी आप ठेरी नहीं इसके लिए बहुत बहुत थायाँ जैन